Gifted की हम बात कर रहे हैं। Gifted बच्चे वो जिनको हम प्रतिभाशाली कहते हैं, Gifted children, मतलब इनके अंदर किसी विशेष प्रकार की एक प्रतिभा होगी। पहले कहा जाता था कि सिर्फ इंटेलेक्चुअली ब्राइट लोग ही Gifted होंगे, मतलब जिनकी, जिनका आईक्यू ज्यादा है, बट आईक्यू ज्यादा एक प्रकार है Gifted का। इंटेलेक्चुअली ब्राइट एक प्रकार हुआ इसका, इंटेलेक्चुअली ब्राइट यानी इनका इंटेलेक्ट, जिनकी बुद्धि की बौद्धिक स्तर इनका ज्यादा होगा, इंटेलेक्चुअली ब्राइट, आईक्यू इनका ज्यादा होगा, ये कहेंगे हम। तो इसको भी हम क्या कह रहे हैं, Gifted कह रहे हैं। दूसरा इसमें हो सकता है टैलेंटेड, हो सकता है सचिन तेंदुलकर हो कोई, है ना, मतलब वो तो वही है। टैलेंट होना किसी भी एक विशेष क्षेत्र में अच्छा करे वो भी तो Gifted है, सिर्फ आईक्यू ज्यादा होना Gifted थोड़ी है। तीसरी इसकी एक चीज है क्रिएटिविटी, कुछ नया करने में, ठीक है, एम एफ हुसैन क्रिएटिविटी, ठीक। तो तीन प्रकार के लोग Gifted की कैटेगरी में आ सकते हैं, इसमें कोई भी समस्या नहीं है। ठीक हो गई बात, कोई प्रॉब्लम? देखो Gifted बच्चों को बोर हो जाते हैं ये यदि इनके मेंटल लेवल के अकॉर्डिंग चीजें ना मिले। एनरिच्ड करिकुलम की जरूरत होती है इनके लिए, एनरिच्ड करिकुलम की जरूरत होती है, एनरिच्ड करिकुलम यानी जिसमें तरह तरह की एक्टिविटीज हो इनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। जो इंटेलेक्चुअली ब्राइट बच्चा है ना, जिसको हम कह रहे हैं आईक्यू ज्यादा है, वो वाला Gifted, उसको हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स की जरूरत है, यानी उसको जो सवाल है वो उसके लेवल के मिलने चाहिए, थोड़े से ऐसे सवाल मिले जिसपे क्रिएटिंग, जो ब्लूम की टैक्सोनॉमी में आता है क्रिएटिंग, जिसमें सिंथेसिस का लेवल इन्वॉल्व हो, वो कुछ नया क्रिएट कर सके। ठीक हो गई बात सरकार।